बंबे हाई कोट ने हम दो हमारी बारव फिल्म पर लगी रोख को हचा दिया है। कोट ने कहा कि इसने मुस्लिम समुदाई के खिलाब कुछ भी आपत्ती चनक नहीं है। कोट ने यह भी कहा कि भारतिय जनताव भूली या मुर्ख नहीं है। आपको बता दे कि अनुक पूर स्टार्टर फिल्म हम दो हमारी बारव फिल्म साथ जून को सिनेमा घरों में दस्तक देने वाली थी। लेकिन फिल्म को लेकर ऐसा विवाद चिडा की मामला कोर्ट तक पहुँच गया और 14 जून तक रिलीज डेट को टाल दिया गया। लेकिन 14 चून को भी फिल्म रिलेस नहीं हुई। अब आखिर इस फिल्म की कहानी क्या है? क्यों बार बार इस पर रोक लगी? मामला कोर्ट पहुँचा तो वहाँ क्या कुछ हुआ? सोशल मेडिया पर फिल्म की कंचेंट को लेकर तू तू मैं मैं की वज़ा है? जानने के मैं हूँ आपके साथ अनामिकासी आप मुझे देख रहे हैं दखबरदार न्यूस पर. सबसे पहले तो यह जान लीजे कि बंबे हाई कोर्ट ने यह कह दिया कि यह फिल्म रिलीज होगी और इससे मुसलमानों के लिए किसी तरह का कुछ भी आपत्ति जनक नहीं बाए गया अब आते हैं कि फिल्म की कहानी पर विवाद क्यू है और क्या है पिछले 5 साल अगस्त को फिल्म का एक पोस्टर रिलीज हुआ इस पोस्टर से विवाद की शुरुआत हो गई फिल्म को लेकर ट्रेलर इसी साल 30 मई को रिलीज किया गया था जिसे महत 24 घंटे में ही हटा दिया गया रिपोर्ट्स के मताबिक चन संख्या नियंतरन के मुद्धे पर आधारित फिल्म के कुछ सीन्स और डायलोग को लेकर काफी आपत्ति जनक चाहिर की गई आरोप है कि अब फिल्म मुस्लिम समुदाय का अपमान करती है और इसमें कुरान की बातों को गलत तरीके से पेश किया गया कमल चंद्रा के फिल्म हमारे बारा को लेकर विवेक अगनी होतरी की 2022 के फिल्म दक कस्मीर फाइल्स और सुदेव तोशन की 2023 वाले फिल्म दक केरला स्टोरी जैसा है विवाद शुरू हो गया और इंडिया मजलेस इतिहादुल मुस्लीम की महराष्ट इकाई के अध्याक्ष इम्तियाज जली ने आरोप लगाए कि फिल्म हम दो हमारे बारा एक समुदाई विशेश को निशाना बनाती है उन्होंने कहा कि फिल्म अन मनोरंजन के लिए नहीं बलकी विवाद पैदा कर पैसे कमाने के जरिये के तौर बनाई गई है फिल्म के नाम पर भी मसला काफे गरमाय था पहले इसका नाम हम दो हमारे बारा था लेकिन बाद में नाम बदल दिया गया जब इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था तो फिल्म के कलाकारों को जान से माने की धमकियां भी दी गई थी इसके बाद अभी नेता अनू कपूर ने डारेक्टर को और प्रोडिशर के साथ महराश्टर के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे से मुलाकात कर सुरक्षकी मांग की थी करनाटक सरकार ने तो फिल्म के रिलीज से दंगे भढ़काने की आशंका जाहिर करते वे अपने आदेश में इलक्चॉनिक मीडिया, शोशल मीडिया, फिल्म थियेटर, इजी टेलिवीजिन चैनल पर फिल्म और उसके चेलर की रिलीज पर पूरी तरह से रोक लगा दी है पहले ये मामला सुप्रेम कोर्ट पहुँचा था और कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी थी हलांकि बाम्बे हाई कोर्ट ने फिल्म पर रोक लगाने से इंकार कर दिया लेकिन ट्रेलर को आपत्ती जनक मानते वे 5 लाग का जुर्माना जरूर लगाया है कोर्ट ने कहा कि उन्होंने हम दो हमारे 12 फिल्म देखी है और उसमें कुरान या मुस्लिम समुदाय के खिलाब कुछ भी आपत्ती जनक नहीं पाए गया साथ ही अदालत ने कहा कि फिल्म वास्तों में महिलाओं के उत्थान के उद्धेश से बनाई गई है अदालत ने कहा कि कुछ सीन्स और डायलोग को लेकर आपत्ती थी लेकिन अब वो भी हटा दिये गए है वहीं दूसरी और इस फिल्म के पोश्टर सामने आने के बाद से ही सोशल मीडिया पर लोग तू-तू-मै-मै करने लग गए हैं जैसे कि The Kirla Story के वक्त पर हुआ था कस्मेर फाइल्स के वक्त पर हुआ था एक बार फिल्ब से इस फिल्म की कहानी और कंटेन्ट को लेकर आरोग प्रत्यारोग का सिल्सिला सोशल मेडिया पर भी शुरू हो गया है हालनकि आपकी राय फिल्म पर क्या है? हमें जरूर बताए क्या आप फिल्म देखने जाएंगे